नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे डेअरी फार्मिंग के लिए nabard Subsidy कैसे प्राप्त करें। अगर आप डेअरी फार्मिंग का बिजनेस करने जा रहे हैं तो आपके लिए एक बहुत अच्छा विकल्प हो सकता है, आपको बहुत अच्छी सब्सिडी मिल सकती है। इस वीडियो को अंत तक देखिए और जानिए कि कैसे हम सब्सिडी को प्राप्त करें। तो बहुत सारे लोगों के दिमाग में ये क्वेश्चन चलता रहता है कि आखिर इस सब्सिडी को पाने के लिए क्या करना होता है, क्या करना पड़ेगा। तो वो सब आज हम आपके क्वेश्चन को क्लियर करेंगे, आप सभी को थोड़ा ब्रीफ में समझाएंगे कि हमें आखिर क्या-क्या करना होता है सब्सिडी पाने के लिए। सबसे पहले मैं आपको इसका थोड़ा हिस्ट्री बता देता हूँ। 2005 में ये शुरू की गई थी स्कीम। सबसे पहले ये स्कीम का नाम था डेयरी और पोल्ट्री के लिए वेंचर कैपिटल स्कीम। इस स्कीम के 2010 तक 15,268 डेयरी फार्मों ने लाभ उठाया। इसमें एक सौ छियासठ करोड़ रुपए की जो ऋण दिया गया था वो बिना किसी इंटरेस्ट के दिया गया था, कोई ब्याज उस ऋण पर नहीं लगाया गया था। इसकी सफलता के बाद 2010 में nabard Subsidy को लागू किया गया। उपभोक्ता जो हमारे कर्म किसान भाई होते हैं उनको सब्सिडी देने के लिए, थोड़ा उनको प्रोत्साहन करने के लिए इस बिजनेस के लिए। नाबार्ड के बारे में थोड़ा सा बता देता हूँ मैं आपको। आपको नाबार्ड की फुल फॉर्म है National Bank for Agriculture and Rural Development. ये कोई बताने की चीज़ नहीं है, आप इसको गूगल पर भी सर्च कर सकते हैं, फिर भी आपके वैसे जनरल नॉलेज के लिए मैं आपको शेयर कर रहा हूँ। एक बार बता देता हूँ इस योजना को शुरू करने का कारण। कारण यही है कि स्वच्छ दूध के उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए सरकार ने इस योजना को शुरू किया है और अच्छे मिल्क प्रोडक्ट की क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए ये प्रोडक्ट, ये स्कीम को शुरू किया था। सबसे पहले अगर हमें nabard Subsidy के लिए अप्लाई करना है तो हमें सबसे पहले तो हमें प्रोजेक्ट चुनना होगा कि आखिर हमें कौन सा प्रोजेक्ट करना है। हमें dairy farm खोलना है या पशुपालन फार्म खोलना है या फिर किसी दूध के बने हुए प्रोडक्ट को बेचना है या दूध को स्टोर करना है। तो बहुत सारे विकल्प हैं जो सरकार ने दिए हुए हैं, इनके द्वारा हम सब्सिडी प्राप्त कर सकते हैं। सबसे पहले तो हमने हमारे प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करना है। जैसे हमने हमारे प्रोजेक्ट को सिलेक्ट कर लिया जो कॉमनली है dairy farm. Dairy farming को प्रोजेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद फिर हमें अपनी कंपनी का नाम चुनना होगा कि हमारे जो फार्म रहेगा उसका नाम क्या है। आप कोई भी नाम चुन सकते हैं। उसके बाद आपको बनाना पड़ेगा बिजनेस प्लान।
आपको इस प्लान में सारी डिटेल डालनी पड़ेगी, आप कितने पशु रखने वाले हैं और कहाँ पर आप ये बिजनेस करने वाले हैं, आपकी ज़मीन के बारे में आपको इसमें डिटेल डालनी पड़ेगी, आपके जो आधार कार्ड और जो भी आइडेंटिटी प्रूफ्स हैं वो सब बिजनेस प्लान में आपको लगाने पड़ेंगे, और आप कितने दिन के लिए लोन चाहते हैं ये सब डिटेल्स बिजनेस प्लान में आपको चाहिएंगी। फिर सवाल उठता है कि आखिर ये सब्सिडी, ये लोन मिलेगा कहाँ से? तो इसके लिए घबराने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, ये हमें किसी भी बैंक से मिल सकता है। हम किसी भी कमर्शियल बैंक से, प्राइवेट बैंक हो या गवर्नमेंट बैंक हो या कोई आपका ग्रामीण बैंक हो, हर किसी बैंक से ये लोन मिल सकता है। उससे वहाँ से हम अप्लाई इस लोन के लिए कर सकते हैं। हमें क्या करना होगा, अपनी फाइल ले जा कर के किसी भी बैंक में जा कर के वहाँ के मैनेजर से, कर्मचारी से मिलना होगा और उन्हें अपने बिजनेस के बारे में बताना होगा। तो बैंक आपको लोन देगा और बैंक बात करेगा नाबार्ड से, और जैसे ही आपको लोन दिया जाएगा, नाबार्ड से अप्रूव हो जाएगा आपका लोन, बैंक आपको लोन को रिलीज कर देगा। अब बात आती है कि सब्सिडी, सब्सिडी कब मिलेगी और कितनी मिलेगी, ये भी एक क्वेश्चन बना रहता है क्योंकि कोई भी सही आंकड़ा इसके बारे में बताता नहीं है। तो सब्सिडी हमें मिलेगी पहली इंस्टॉलमेंट जाने के बाद, जब हम अपने बिजनेस को सेट कर लेंगे। पहले हमें अपने बिजनेस को सेट करना होगा। जैसे ही हमने अपने बिजनेस को सेट किया तो उसको नाबार्ड हमारे जो सब्सिडी है उसको भेज देगी बैंक को। बैंक क्या करेगा, बैंक उसके बाद हमारे चेक करेगा, हमारे फार्म को चेक करेगा कि हमारे वहाँ पे बिजनेस कैसा चल रहा है, हमने इस्टेब्लिश कर लिया है, हमने अपने पशुओं को वहाँ पर रख लिया है। वो सब कंडीशंस को मद्देनज़र रखते हुए बैंक हमें सब्सिडी रिलीज करेगा। तो सब्सिडी मैं आपको बता देता हूँ कि सब्सिडी जो मिलती है वो 25% मिलती है। जो हमारी जो हमारी लागत होती है, जो हमारा खर्च होता है, जिस जितना हमने लोन लिया है उसका 25% आपको सब्सिडी मिलेगा। एससी और एसटी कैटेगरी के लिए ये तैंतीस पॉइंट तैंतीस परसेंट हो जाता है। अगर आप एससी और एसटी कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको 33% सब्सिडी मिलेगी।
जो आपको डेअरी फार्मिंग का बिजनेस करना होगा उसमें आपको इन बातों का ज़रूर ध्यान रखना होगा कि जो मिनिमम, जो कम से कम पशु हैं वो दो होने चाहिए और ये पाँच लाख के लोन तक के लिए आपको मैक्सिमम ज़्यादा से ज़्यादा दस पशु आप रख पाएंगे अपने dairy farm में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिए और अगर कोई भी सवाल है तो कमेंट करके ज़रूर पूछना।